दोहरा मापदंड के खिलाप हुम है। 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 जैसा कि विवेक का अपने विवेक का इस्तेमाल बाकी सारे कलाकार लोग करते हैं फिल्मकारों को भी करना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि टेलिविजन प्रोग्राम्स देखिए। उनमें भी बहुत रिग्रेसिव नारी का चितरन है। वो सेंसर बोड से बाहर है। और सेंसर्शिप भी नहीं है टेलिविजन पर आप यह देख लिए। अगर आप चाहिए। तो अब क्या करना चाहिए। मेरा यह कहना है कि सिर्फ फिल्मकार नहीं बाकी जगे भी व्याप्त है। अगर आप विग्यापन देखें तो उनमें सबसे अधिक है नारी का इस्तेमाल बेचने के लिए चीज़ें तो इस तरह कि बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन फिर भी इसका इलाज यह पोलिस गिरी डंडा गिरी नहीं है किसी भी तरह से। आपको यह विवेक पर यकीन करना पड़ेगा। ज्यादा से ज्यादा मुझे लगता है कि सर्टिफिकेट देने काटा पीटी ना करें। अब कई फिल्में आप सेंसर बोर्ड से पास कराके ले जाते हैं। और उसके बाद उनका विरोध होता है। और वो राजनेतिक इस्तमाल के तौर पे होता है। आपने देखा होगा बहुत सारी फिल्मों का। जबकि उसका कोई गलती नहीं है। कि उसको एक तरह से किस तरह से देखा जाए। बिल्कुल बहुत सारी चीज़ है। जैप्रगाश जी मैं आप सीक्टों कि महिलाओं के चितरन का एक मुद्दा उठा और सेंसर बोर्ड की भूमिका की बात हो रही है। आपकी फväली फिल्म जो ठी ऑप जो आपने की साजन की राहों में। मनें समाजिक मुद्द के सायब मार्केटowa जिन मनीशा वनीशा कोई राला keeping庡 की स्точноूरी थी एक हमने और यालिटी दिखाने कोशिश की एक जमाने में मुंबई रावच के जहान जो लोर क्लास के अपना जो गरीब तवेक के लड़कियां बेशी जाती थी बैकादा एक रात की निकाह किया जाता था उनके साथ और दूसरे दिन तलाग दे दिया जाता उस मुद्दे को भी लेकर हमने फिलिम मनाई दी और उसमें भी हम महिला के चरित्र को बैकादा उसके इन तक लेके गए तक कि किस अपनी लाइफ को फाइट करती है एक बोथल में रहने वाली लड़की को भी अपनी जिंदीवी जीने का हゃग है उन सभास कर एक आएँ जिसको हम ऊसी तरह से परती मैं उस प्रिक लेता हूं जिस तरह की फिल्म में आ रहे हैं कि अधार्था कितनी चही है पास हो जाती है तीना शर्मा जी हमारे साथ राजे श्देलंग जी है और मुंबई से हमारे साथ जुड़े हुए जैया प्रगाँजी बॉलिवूट से डीरेक्टर हैं प्रोडूसर है तीना जी हम एक बार फिर मैं उस फिल्म की अगर बात करूँ जिससे हमने चुरुआत करी उस फिल्म को एक हफते में 70 करोर कमा लेती है एक किताब आई है अंग्रे जी की 50 Shades of Grey और ये बहुत जादा बिक रही है सवाल ये है कि लोग अगर अकेले में पड़ रहे हैं या लोग सिनेमा हाल में जा रहे हैं इस तरह की लोग चीजे पसंद कर रहे हैं तो इसमें फिल्म कार क्या करेगा अगर लोग देखना चाह रहे हैं तो उस तरह की चीज बनाएगा इस देश में एक डेमोक्रेटिक कंट्री है हमारी हमें अगर बोलने का हक है तो हमें वह खड़े अगर हम खड़े तो फिर 144 जारा क्यों लगाई जाती है तो फिर सब पर लाईए आप सिर्फ देखे मैं मेरी अपत्ती उन फिल्मों पर है जो पॉलिटिकल माइलेज की है मदरास के फैया ही तो वह सिटिंग कॉर्मेंट को सपोर्ट कर रही थी तो वह एजी ली उसपे यूनो उसको पास कर दिया जाता तो इन चीजों पर हमें सोचना पड़ेगा कि हम कहां जा रहे हैं एक लांड अफ लॉट होता है उस जो हमारा लॉट अफ लांड है उसके ह अब बाइब कर दो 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 आपने जाता है उसके है उसको पाणून नहीं मिल सकता और देखें वह फिल्म जो है आज की तारीक में सुबह साड़े आठ से पौने ग्यारा के शो में स्कूलों ने डिमांड की पी वी आर से पीवी आर थेटर में चल रही है और वह फिल्म क पॉना घंटा कटके चल रही है तो इसलिए कटके चल रहे है क्यूंकि यूस चरटेफिकत मेला और उसको यूस सब्सक्राइब कर रहा है तो आप अपनी पावर का बेजा इस्तमाल कर रहे हैं और कुछ भी पास करा रहे हैं वो वो उस पर आपका अपति है मैं जै प्रकाशी आपसे आखरी बात जाना चाहूंगा यह संतोलन कैसे बनाया जाए जाए कि एक माइंड सेट होकर एक फिल्म देखने के लिए जाते हो तो उसमें हर चीज एक और्डियंस को मिलना चाहिए चीज़ को देखने जाएगा नहीं अबंधिकई लूसे ऑफ लृत की क्यासरी सीरियल इतने परी घर दवार और घर की सारी अरों पेमली सीरियल ही में जानी को यहीं किसे वो फिल्म को उस नेजरी से देखने के लिए जाती है राजश जी आपके आखरी वर्ड आपके कैसे समझते हैं सेंसर बोर्ड की भूमिका और कुल मिलाकस संतुलन लोगों की समाज में जिस तरह की हमारी सोच है उसको लेकर और साथ-साथ जो फिल्मकार बना रहे हैं जो जिए उस वक्त के साब से मुझे नहीं लगता कि एक जमाना था जब मतलब बहुत सा बहुत शायद एक मतलब गुंगट अगारना भी बड़ी बात मानी जाती हो शायद किसी जमाने में आज ऐसा नहीं है तो इसका मेरे इस कहने का मतलब यह नहीं है मेरा कि महिलाओं को का ज ऐसे फिल्म को इतना powerful मेडियम हमने मान लिया मुझे लगता है टेलिवेजिन उतना ही powerful मेडियम है और सिर्फ फिल्म के साथ ज़्यादती होती है censorship के मामले में बाकी कलाओं के साथ नहीं होती प्रफिशन का बहुत रेवन्यू है अगर टेलिविजन की तरफ जारे तो कहिने को इसके पीछ रेवन्यू भी है तीना जी आप लड़ रही है सेंसर बोड को लेकर आपको लगता है कानून बदलना एक सही रास्ता है या फिर जो कानून है दरसल उसके हिसाब से हमें फिलाल सेक्सवल एजुकेशन भी देश में होनी चाहिए बहुत सारी चीजों में फिर आमें उदारता दिखानी चाहिए एक सेंसिताइजेशन जो देश का होता है वो उससे साब से करें इसको सिर्फ इसी तरीके से मैं कह सकते है इसको बहुत अच्छे एक्जाम्पल है कि आप एक अब फिलम को दो फिलमे यहां पर अगर मैं लूँ कर रिसिंत मेरे अबजिक्शन है रेस्टू और डर्टी पिक्चर तो डर्टी पिक्चर को युएस में अडल्ट रेटिंग मिली है और रेसटू को भी अडल्ट रेटिंग पर अपना कहीं जुगाब की राजनी कि पहली चाहिए पर freedom में अगर commercial angle है तो उस पर take भी होना चाहिए और उस पर एक कानून भी होना चाहिए और उस पर एक ऐसका वे सारे फिल्मकार अपने आपको उसमें बांध के नहीं चलेंगे जाहां commercial angle है पैसे का angle है वहां तो और समाज पूरा प्रती मिम्मित हो रहा है उससे तो आप कैसे उसको बिना कानून के छोड़ देंगे आप एक एक मैं कह सकती हूँ कि आप जानवर छोड़ रहे हैं और उसको आप रसी से नहीं बांद रहे हैं तो रुकसान करेगा जाके चलिए फिलाल यह बहुत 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 शुक् कानून में परिवर्तन हो फिल्म कार्स विल्म कार्स दिवड़ और कहीं चला और साथ विलगेरिटी वे पन है लगए बिहार में बाकी राज्यों के बनिस्बत, चाहे वो महारास हो या गुजरात हो, आट्याई कारकरताओं पर हमले होने और उनकी हत्या होने की जो घटनाएं हैं, वो काफी आम हो रही हैं और हत्याओं में इजाफा हो रहा है, ऐसा कहना है बिहार के RTII अक्टिबिस्ट और मैक्सिसे पिरसकार विजेता संधीप पंडे का पिछले दिनों बिहार में RTII कन्वेंशन हुआ था जिस दोरान उनने इस बात का दावा किया था और उनका ये भी मानना है कि बिहार में जो करप्षन है वो काफी ज्यादा है जिसके चलते ऐसी घटनाओं में इजाफा हो रहा है कहीं न कहीं आठ्याई कारकरतों पे इस तरह के हमले उनके हत्याएं होना काफी चिंता का विशे है खबर करनाटक से है केंसरकार का एक महतुपूर कानून है सुचना का अधिकार कानून अभी हाल में इस देश को एक खाथ सुरक्षा का अधिकार भी मिला है करनाटक के सामाजिक संगठोरों ने मिलकर एक कैमपेन चलाया इस campaign को चलाने के पीछे का जो मकसद था वो ये था कि वहां के बहुत से जो ग्रामीर हैं जो लोग हैं उनके राशनकार नहीं बने और जिन लोगों के राशनकार बने थे उनमें उनके नाम गलत थे इसको सही कराने के लिए उन्होंने सुचनक अधिकार का उनका साहरा लिया ताकि जो खाद सुरक्षा का अधिकार है वो जो अनाज है जो चावल और गेहू है वो सही लोगों तक पहुत सके आटियाई से वैसे तो कई खुलासे देश भर में हुए हैं लेकिन अभी जो खुलासा सामने आ रहा है वो देहरा दून से आ रहा है जो उत्राकंड की राजधानी है वहाँ पर MDDA ने एक कंपलिशन सेटिपिकेट जारी किया था अनिवारी किया था कि वहाँ के जो निर्मान कारे हो रहे हैं उसके लिए ये सेटिपिकेट जरूरी होगा लेकिन ये सेटिपिकेट का जो आटियाई से खबर आ रही है उसमें ये बात सामने आई है कि वहाँ तक ये कंपल जरूरी था लेकिन वहां के जो बिल्डर हैं जो लगबग सवासो वहां पर अपार्टमेंट बन करके तयार हैं धेर सारे मॉल बन रहा है अभी भी बनना जारी है लेकिन कोई नहीं ले रहा है तो इता आट एस अफते और इसी के साथ आज कारेकरम में इतना है आपको हमारे का स्क्रीन पर आ रहा है और आप हमें अगर खत भेजना चाहिए तो हमारा पता नोट कर लिजे हमारा पता है जानने का हग कबना नंबर 226 दूर देशन भवन टावर बी मंडी हाउस कॉपर निकसमाग नहीं दिली एक एक शूनने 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 एक